करते हैं Dharamshala की ओर। कोरोना वायरस के डर से स्वास्थ्य विभाग ने ऑब्जर्वेशन में रखे हैं पिछहत्तर लोग। हिमाचल में कोरोना वायरस लोगों को खूब डरा रहा है। एक सौ अट्ठासी लोग चाइना और कोरोना प्रभावित क्षेत्रों से हिमाचल लौट आए हैं। पिछहत्तर लोगों को विभाग ने ऑब्जर्वेशन में रखा है। इसमें जिला कांगड़ा के सर्वाधिक 22 हैं और हर दिन पांच से छह लोग स्वास्थ्य विभाग के टोल फ्री नंबर 104 पर फोन करके सुविधाएं मांग रहे हैं। शिमला के स्कूलों में इन दिनों छुट्टियों के चलते दो परिवारों के लोग विदेश घूमने गए हुए थे और उन्होंने अब स्वास्थ्य विभाग के टोल फ्री नंबर पर फोन करके सुविधाएं मांगी है। हालांकि डॉक्टरों ने उनके सैंपल लेने से इनकार किया है, लेकिन हिदायत दी है कि अगर बुखार और किसी भी प्रकार का दर्द हो तो तुरंत उनके मोबाइल पर फोन किया जाए। साथ ही चाइना और बाकी कोरोना प्रभावित क्षेत्रों से लौटे हुए 113 लोगों का 28 दिन तक ऑब्जर्वेशन में रखना पूरा हो चुका है। इसमें लगे हुए सम, इसमें सगे संबंधियों और परिवार के लोगों से मिलने को ना मिलने को कहा गया है और साथ ही साथ केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के साथ ही लगातार चल रही बातचीत से प्रदेश सरकार को पता चला है कि भारत से किसी को भी चीन नहीं भेजा जा रहा है और ना ही चाइना से भारत कोई व्यक्ति आ रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की निगरानी में हिमाचल का एक छात्र 19 फरवरी तक हिमाचल को सौंप दिया गया है और फिलहाल वो आईटीबीपी के कैंप।